जय हिंद, स्वागत है दोस्तों आपका Deep Dive with अभिनव खरे में। आज के वीडियो में हम बात करेंगे किस तरह भारत सरकार ने 1948 में Hyderabad के जो Nizam हैं उनको फोर्सफुली सरेंडर करवाया, क्या थी इन सारी चीज़ों की जो कहानी। तीन मुख्य बातें मैं आपसे करना चाहूंगा। पहला, history of Hyderabad Nizam. Second, क्या था Operation Polo. थर्ड, क्या थी सुंदरलाल कमेटी की रिपोर्ट। तो चलो कूदें।
देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई भगवान, कितना बदल गया इंसान।
तो हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले पॉइंट नंबर 1 से, जिसमें हम बात करेंगे Hyderabad की हिस्ट्री क्या थी। तो भारत इस समय ब्रिटिश राज से आज़ाद हो रहा है, हो चुका है और 206 जो प्रिंसली स्टेट्स हैं वो भारत में मिल चुके हैं। केवल एक स्टेट है जो 13 महीने तक लगातार विरोध करता रहा India में मिलने का। ये स्टेट था Hyderabad, जो Hyderabad के Nizam के अंडर में आता था। अब इन भाई साहब का भी बड़ा एक इंटरेस्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू था। ये कहते थे कि हमें अंग्रेज़ों की गुलामी मंजूर है, लेकिन हम भारत में मिलने को किसी भी तरह तैयार नहीं है। यहाँ तक होती बात तो भी ठीक था, लेकिन इसके बाद इनकी एक रज़ाकर करके एक मिलिट्री होती थी जो वहाँ पे रहने वाले जो हिंदूज थे, जो उस समय वहाँ माइनॉरिटी में होते थे, उनके ऊपर काफ़ी अत्याचार करते थे। इसकी वजह से फाइनली मजबूर होके नेहरू जी को जो उनके जो होम मिनिस्टर थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, उनके साथ अग्री करना पड़ा और इन्होंने सैंक्शन किया Operation Polo. तो क्या था Operation Polo?
Hyderabad can solve the minority problem of the whole subcontinent only if you wish.
सो जब नेहरू जी की डिप्लोमेसी और डायलॉग 12-13 महीने तक कोई रिजल्ट नहीं लेकर आए, तो सरदार पटेल ने डिसाइड किया और उन्होंने बोला कि ये जो स्टेट ऑफ Hyderabad है ये भारत के सीने में एक छाले की तरह है जिसको एक सर्जिकल स्ट्राइक से बाहर निकालना पड़ेगा।
और जिस चीज से मुल्क को फायदा नहीं होता है, उस चीज से आखिर हमको खुद को भी नुकसान होता है। वो चीज हमें समझ के हमें जो हिंदुस्तान आज सदियों के बाद एक हुआ है और एक मौका मिला है, वो गुमाना नहीं चाहिए।
इस तरह के डिसाइसिव लीडरशिप वाली पर्सनैलिटी रखते थे वो। उन्होंने सैंक्शन किया Operation Polo. रातों रात 36,000 इंडियन आर्मी का ट्रूप था वो गया, रातों रात ये सारी चीज़ें इन्होंने सेटल करी। Nizam ऑफ Hyderabad की जिद के कारण बहुत सारे जो मासूम सिविलियंस थे, बहुत सारे जो उनके सेना के जो लोग थे वो मारे गए। लेकिन फाइनली हुआ वही जो होना था, Hyderabad को सक्सेसफुली भारत में मिला लिया गया। अब हम बात करते हैं पॉइंट नंबर 3 पे, सुंदरलाल रिपोर्ट। क्या थी ये सुंदरलाल रिपोर्ट?
जवाहरलाल नेहरू गवर्नमेंट ने एक कमेटी फॉर्म करी जिसको हेड कर रहे थे पंडित सुंदरलाल जी। उनके अलावा इसमें दो मेंबर और थे, एक का नाम था काजी अब्दुल गफ्फार एंड तीसरे थे मौलाना मिस्री। इनको नेहरू जी ने Hyderabad के टूर के लिए भेजा उन शिकायतों के बदले में, के जवाब में, जिसमें बार बार कहा जा रहा था कि इंडियन आर्मी Hyderabad के अंदर काफ़ी ह्यूमन राइट वायलेशन कर रही है। सुंदरलाल रिपोर्ट जब बनकर आई तो इसको काफ़ी समय तक छुपा के रखा गया। फाइनली जब इसके रिजल्ट निकले तो पता चला कि यूनाइटेड नेशन में जो कंप्लेन करी थी Hyderabad के Nizam ने वो गलत थी और उनकी ज़िद और उनकी मनमानी के कारण ये जो Operation Polo था उसमें 27,000 से लेकर 40,000 लोगों के बीच की जान गई थी। मतलब एक आदमी जिसका लालच और जिसका ईगो इतना बड़ा हो सकता है कि 40,000 लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा, ये थी उस रिपोर्ट की असलियत। तो होपफुली अब हम लोग इन सारी चीज़ों से एक लेसन लेते हुए चलेंगे कि कभी भी किसी भी व्यक्ति को इतना इम्पोर्टेंट, इतना एब्सोल्युटली पावरफुल ना होने दो कि उसकी वजह से हज़ारों लोगों की जान इतनी आसानी से जा सके। बात यहाँ तक आई कि फाइनली Hyderabad के जो Nizam थे उन्होंने यूनाइटेड नेशन के अंदर जो अपनी कंप्लेंट डाली थी वो उन्होंने वापस ली। उनको मानना पड़ा कि उनकी कंप्लेंट थी वो झूठी थी। Please like, share, subscribe and comment कर कर हमें बताइए और ऐसे कौन से टॉपिक है जो आप चाहते हैं कि इस सीरीज में हम कवर करें। Thank you very much.
देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई भगवान, कितना बदल गया इंसान, कितना बदल गया इंसान, कितना बदल गया इंसान, कितना बदल गया इंसान।